पिछले क्लास में आप एल्डिहाइड या कीटोन का रिएक्शन पढ़ रहे हैं alcohol के साथ। अच्छा, कुछ जो बनाने दिया गया था बनाए थे? बन गया तो अच्छा, नहीं बना तो और अच्छा, कोई बात ही नहीं है। आइए आगे का रिएक्शन देखते हैं। अब देखो, तुम बना के लाओ नहीं बना के लाओ, हम ज़्यादा चेक उक नहीं करेंगे। तुम्हारा इच्छा है बनाने का बना लो, नहीं इच्छा है छोड़ दो। अरे जो लोग काम करने वाले लोग हैं वो कर ही लेंगे, उनको नहीं भी बोलेंगे तो भी कर लेंगे। जो नहीं करने वाले हैं उनके साथ मारपीट, ये सब उम्र में मारपीट से तुम सुनोगे थोड़े। अब मारपीट में क्या होगा, एक दो छड़ी से क्या होगा, उसको तुम चितैबे नहीं करोगे। तो नहीं बनाने के लिए मार नहीं ना दे तुमको मारते मारते, उससे बढ़िया है तुमको छोड़ ही देते हैं। हमारे ख्याल से ये तीसरा नंबर का रिएक्शन है, बताइए थर्ड नंबर है ना, सी। चलिए, रिएक्शन विथ alcohol लिखेंगे नीचे देखें। When aldehyde or ketone reacts with one molecule of alcohol in presence of HCl gas, then hemiacetal is formed. Which further reacts with another molecule of alcohol to give acetal. इसमें दो टर्म आया है, एक आया है Hemiacetal और एक आया है एसिटल। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है what do you mean by acetal and hemiacetal, explain with example. तो Hemiacetal और एसिटल की बात तो यहाँ आ गई है, पहले रिएक्शन देख लेते हैं, फिर Hemiacetal और Hemiacetal और एसिटल को भी समझ लेंगे। बहुत सिंपल चीज है ये, बहुत भारी नहीं है। हो गया। देखो तुम एल्डिहाइड लो या कीटोन, सी डबल बॉन्ड ओ ये तो रहेगा ही रहेगा, इसका रिएक्शन करा दो किसके साथ, alcohol के साथ। किसके प्रेजेंस में, गैसियस HCl के प्रेजेंस में, HCl गैस के प्रेजेंस में। यही आपका क्या होगा, एल्डिहाइड या कीटोन। रिवर्सिबल रिएक्शन होता है ये, ये रिएक्शन करके बना देता है OH OR। इसी कंपाउंड को हम लोग बोलते हैं Hemiacetal. और सुन लीजिए Hemiacetal क्या होता है। ऐसा कोई भी कंपाउंड जिसमें सेम कार्बन पर एक हाइड्रोक्सी ग्रुप हो और एक एल्कोक्सी ग्रुप हो, OH हाइड्रोक्सी ग्रुप है और OR alkoxy group, hydroxy group. तो compound containing one hydroxy group and one alkoxy group present on same carbon is called hemiacetal. और यदि इस OH को भी हटाकर OR आ जाए, यानी दोनों का दोनों OR ही हो सेम कार्बन पर, तो उसी को क्या बोला जाता है, acetal. Compound containing two alkoxy group on same carbon is called acetal. तो बाद में उसका एग्जांपल भी लिख लेंगे, ये जो डेफिनेशन हम बोल रहे हैं वो लिखा भी देंगे। अभी फिलहाल के लिए आप ये देखिए कि ये जब दोनों आपस में रिएक्शन करता है तो इसी कंपाउंड का निर्माण करता है जिसको हम क्या बोलते हैं, Hemiacetal. और ये Hemiacetal फर्दर रिएक्शन कर जाता है एक बार फिर एक दूसरे मॉलिक्यूलर alcohol से, और ये रिएक्शन करके जो प्रोडक्ट बनाता है वो होता है OR OR plus H2। इसी को क्या बोलेंगे, एसिटल। तो ऐसे तो ये समझ में आएगा नहीं कि रिएक्शन हुआ कैसे, उसको तो आपको मैकेनिज्म पर समझना पड़ेगा। आप रिएक्शन लिख लीजिए, मैकेनिज्म समझाते हैं।
इससे संबंधित थोड़ा सा काम कल किया गया था, नहीं थोड़ा सा हिंट करके बताए थे कि कैसे कैसे रिएक्शन होगा। आपको बोले थे कि कॉपी बुक में देख के आइएगा कि क्या लिखा है, क्या हुआ है। देखे थे? छोड़िए नो, सब क्या देखता है। मोबाइल बढ़िया से देखे ना कल। हाँ, तो वो जो मेन काम है उसमें कमी नहीं होनी चाहिए। किताब उताब कौन आज के डेट में देखता है रे? और जमाने के साथ चलना चाहिए। जब कोई नहीं देखता है तुम काहे देखेगा? सब मोबाइल देख रहा है, तुम भी मोबाइल देखो। बताइए मैकेनिज्म इसका। सबसे पहला देखिए रिएक्शन का जो ये साइन सब कैसा है, रिवर्सिबल। रिवर्सिबल इसलिए है कि क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि एक ही कार्बन पर कितना ऑक्सीजन लगा हुआ है? दो ऑक्सीजन। कितना ऑक्सीजन लगा हुआ है? दो। तो रिएक्टेंट प्रोडक्ट में और प्रोडक्ट रिएक्टेंट में कन्वर्ट करता है, मतलब ये इरिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है, रिवर्सिबल है। सेम कंडीशन में दो तरफा रिएक्शन चलते रहता है। आइए इसके मैकेनिज्म को देखते हैं, साथ साथ लिखिएगा mechanism. C double bond O, इसको आप फ्री छोड़ दिए हैं एल्डिहाइड या कीटोन के लिए, आपको जो बनाने का मन हो बना दीजिएगा, एल्डिहाइड या कीटोन। जैसे एच एच जोड़ दिए तो formaldehyde, C S three H जोड़ दिए तो acetaldehyde, C S three C S three जोड़ दिए तो एसीटोन यानी कीटोन। ये जो जैसे यहाँ है वैसे उधर रह जाएगा, जहां जहां फ्री वैलेंसी छोड़ें। असली खेल यहाँ पर होता है। आर ओ एच, बताओ ऑक्सीजन पर लोन पेयर है क्या? इस ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है इस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज और इस पर पार्शियल निगेटिव। बताइए कहां से अटैक करेगा ये? ये लोन पेयर वाला स्पेसीज ही न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा और इस बॉन्ड को तोड़ देगा। अब बताइए तो क्या बनाएगा ये? ये बना देगा सी ओ पर माइनस, बॉन्ड टूटेगा तो ओ पर माइनस जाएगा ना, और नया बॉन्ड किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ। सो बन गया। ओ के साथ क्या क्या जुड़ा हुआ है? एक जुड़ा हुआ है आर और एक जुड़ा हुआ है एच। बताइए यहां पर पॉजिटिव चार्ज आएगा? यहां पर इंटरनल डिप्रोटोनेशन होगा। इंटरनल डिप्रोटोनेशन का मतलब होता है कि एक जगह से एच प्लस निकलना उस, और उसी स्पेसीज में किसी दूसरे जगह जुड़ जाना। और काहे ऐसा होगा? क्योंकि ऑक्सीजन पर चार्ज कैसा है? पॉजिटिव। तो ये हाइड्रोजन डिप्रोटोनेट कर जाएगा आसानी से और ये कन्वर्ट कर जाएगा किसमें?
सी ओ एच और ये क्या हो जाएगा? ओ आर। बताइए बन गया Hemiacetal. अब इसमें H प्लस क्या कर रहा है, सॉरी HCl क्या कर रहा है, HCl गैस क्या कर रहा है? यदि आप सच पूछिए तो HCl नहीं भी लेंगे तो रिएक्शन होगा, लेकिन रिएक्शन काफी स्लो हो जाता है, बहुत तेज रिएक्शन नहीं होता है। HCl यदि ले लेते तब क्या होता, थोड़ा इसको सुन लीजिए। HCl टूटता कैसे? H प्लस में और Cl माइनस में। C डबल बॉन्ड O, बताओ ऑक्सीजन पर लोन पेयर है, ये इस पर अटैक कर देता। अटैक जैसे ही करता ना तो ये कन्वर्ट कर जाता OH में और इस पर चार्ज कैसा आ जाता, पॉजिटिव। अब इस ROH के लोन पेयर को और ज्यादा आसान हो जाएगा किस पर अटैक करने में, ऑक्सीजन पर अटैक करने में। ये बॉन्ड को आराम से तोड़ देगा। बताइए तो क्या बना देगा, ये क्या बनाएगा बोलो? सी, इतना न्यूट्रल हो जाएगा ना, तो ये तो यहीं पर हो जाएगा OH, और इधर क्या हो जाएगा O R H प्लस। बताओ डिप्रोटोनेशन होगा? डिप्रोटोनेशन होगा तो ये H प्लस जो निकलेगा ये एक बार फिर से किसके साथ जाके सेट हो जाएगा, Cl माइनस के साथ। यहाँ पर HCl रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं हो रहा है, वो सिर्फ रिएक्शन को तेज कर रहा है, रिएक्शन को थोड़ा और आसान कर रहा है। तो बताइए फिर से तो वही बनाना, Hemiacetal ही बनाना। यानी H प्लस का क्या काम है, इस कार्बोनिल ग्रुप के रिएक्टिविटी को और तेज कर देना टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। आप देखेंगे हो सकता है कि बुक में आपको ऐसे मिले जैसा हम यहाँ पर लिखे हैं। आप इस तरह से भी चल सकते हैं, इस तरह से भी चल सकते हैं। अब बताओ तो अगला स्टेप में क्या होगा? अगला स्टेप में एक बार फिर से ROH का लोन पेयर अटैक करेगा किस पर? एक बार फिर से इस कार्बन पर अटैक करेगा। कार्बन पर अटैक करने का कारण क्या है? अटैक करने का कारण यह है कि यहां पर कार्बन के साथ दो ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, हेवी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज यहां पर डेवलप हुआ है। अब यदि ये लोन पेयर से अटैक कर देगा तब आप कहेंगे सर यदि लोन पेयर से अटैक कर देगा तो, तो तीसरा ऑक्सीजन जुड़ जाएगा, तो तीसरा ऑक्सीजन जुड़ेगा नहीं ना, वहां से फिर एगो लीव कर जाएगा, निकल जाएगा। आप तो नहीं बताइए तो कौन लीव करेगा? हाइड्रोजन, कार्बन, ये सब तो लीव करने वाला है नहीं, कौन लीव करेगा? एक है OR और एक है OH। OH एक अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, जैसे ही अटैक करेगा ना बस OH माइनस यहाँ से स्किप कर जाएगा, निकल जाएगा। बताइए क्या बना देगा? ये दो बॉन्ड जैसे था वैसे रह जाएगा, ये वाला दो बॉन्ड जैसे था वैसे रह गया, OH भागा, लेकिन OR तो अभी भी है ना बचा हुआ, OR। यहां से बताइए कौन जुड़ा इस कार्बन से? कौन? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन से कौन जुड़ा हुआ है? R। और इस ऑक्सीजन से एक और क्या जुड़ा हुआ है? हाइड्रोजन। इस पर चार्ज कैसा? पॉजिटिव। अब बताइए यहां पर क्या निकला? OH माइनस। इस स्टेप में OH माइनस निकला। बताइए यहां डिप्रोटोनेशन होगा?
अब बताओ डीप्रोटोनेशन होगा तो क्या बनेगा? C O R O R, और यहां से जो H plus निकलेगा वो उस ओ एच माइनस के साथ मिलके क्या बना देगा? H2O। यही है आपका acetal और ये है आपका Hemiacetal. समझ में आया कि कैसे कैसे रिएक्शन हुआ है? तो इसमें H plus का काम यही है कि उस कार्बोनिल ग्रुप के वो रिएक्टिविटी को बढ़ा देगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के टुवर्ड्स, और रिएक्शन बहुत आसानी से आगे प्रोसीड कर पाएगा। यदि आप HCl नहीं लेंगे तो एक तो ऐसे रिवर्सिबल रिएक्शन है, बहुत मुश्किल से ये स्टेप हो पाएगा, तो HCl necessary है इस रिएक्शन में लेना। HCl gas के रूप में लिया जाता है जहां पर उसको टूटना आसान होता है H plus में और Cl minus में। उतारिए मैकेनिज्म। क्या इस पर दो तीन एग्जाम्पल कर सकते हैं आप? बताइए तो एग्जाम्पल में अभी यहाँ मैकेनिज्म के बाद आपको तीन एग्जाम्पल लिखना है। बताइए उस तीन एग्जाम्पल में क्या करेंगे आप? एच एच, सब जगह एच एच हो जाएगा। इसको देख के मत रिएक्शन लिख देना, रिएक्शन तो पीछे लिखा हुआ है ना। ये यहां लेंगे एच एच, यहां हो जाएगा एच एच, यहां हो जाएगा एच एच। समझ में आई आ गई बात? दूसरा में C S three H, C S three H, C S three H. तीसरा में C S three C S three, पहला दोनों एल्डिहाइड का एग्जाम्पल हो जाएगा और ये कीटोन का एग्जाम्पल हो जाएगा। एल्डिहाइड कीटोन सब शामिल हो गया। समझ में आ गया? उतारिए मैकेनिज्म।
हो गया क्या? एग्जाम्पल भी लिखने लगा क्या रे? अब देखो इसी alcohol में ना एक और डिफरेंट टाइप का रिएक्शन एनसीईआरटी में दिया हुआ है। रिएक्शन थोड़ा अटपटा है, लेकिन इस मैकेनिज्म के सहारे आप इन चीजों को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। आइए उस रिएक्शन को देखते हैं। नहीं हुआ है, बैक कर दें क्या? चलो लिखो तो एरो देके। When एसीटोन, जो कि किसका एग्जाम्पल है? कीटोन का। When acetone reacts with ethylene glycol in presence of gaseous HCl, then ethylene glycol ketal is formed. Ethylene glycol ketal ये एक प्रोडक्ट बना है। रिएक्शन देखिए, C double bond O, acetone बनाना है तो यहाँ भी सी एच थ्री देना पड़ेगा और यहाँ भी सी एच थ्री देना पड़ेगा, ठीक है जी। इथिलीन ग्लाइकॉल का फॉर्मूला कितना लोग जानते हैं? क्या होता है बताइए? खड़े हो जाइए तीनों आदमी, आप भी खड़े होइए। नहीं जानते हैं, एक मिनट बताइए, रुकिए। ये मोनोहाइड्रोक्सी है, डाईहाइड्रोक्सी है या ट्राईहाइड्रोक्सी है? डाईहाइड्रोक्सी। कितने कार्बन का? दो कार्बन का। तो बाकी के मुंह में पान है रे कि दिमाग में है ही नहीं, मथा है ही नहीं। ठीक है रनो, कितना बार बोले हैं कि इसका जरूरत पड़ता है। एक इथिलीन ग्लाइकॉल होता है और एक ग्लाइसेरॉल होता है। बैठ जाइए ना आप लोग। एक ग्लाइसेरॉल होता है, ये सब याद रखो यार। इधर देखिए, ये कीटोन है, ये डाईहाइड्रोक्सी alcohol है। पिछला रिएक्शन और इस रिएक्शन में अंतर बहुत ज्यादा नहीं है, बस एक अंतर है कि वहां पर भी दो alcohol Reaction कर रहा था, यहां पर भी दो alcohol Reaction करेगा, मतलब alcohol का फंक्शनल ग्रुप। अंतर यह था कि वहां पर दो alcohol अलग अलग मॉलिक्यूल का था और यहां पर दो alcohol functional group same molecule का है। इस रिएक्शन को देखिए, ये ऑक्सीजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन आपस में मिलके क्या बना देगा? H2O। ये वाला बॉन्ड इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, ये वाला बॉन्ड इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, यानी ये डबल कन्वर्ट कर जाएगा दो सिंगल में। ये डायरेक्ट कार्बन जुड़ेगा ऑक्सीजन से, यहां से भी जुड़ेगा ऑक्सीजन से। बताइए तो क्या प्रोडक्ट बनेगा? C H three C C H three. ये वाला पार्ट तो जैसा था वैसा ही ना रह जाएगा। बताइए तो कार्बन के बाद क्या जुड़ेगा? ऑक्सीजन, इधर भी ऑक्सीजन, और इस ऑक्सीजन से क्या जुड़ा हुआ है? C H two, C H two, और दोनों आपस में रिंग का निर्माण कर देगा और एक प्रोडक्ट क्या बन जाएगा? वाटर। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इथिलीन ग्लाइकॉल कीटल। समझे कैसे कैसे रिएक्शन हुआ? बता रही है। पिछला केस में ओपन कंपाउंड का निर्माण होता था, इस केस में साइक्लिक कंपाउंड का निर्माण हो रहा है। और साइक्लिक का निर्माण हुआ क्यों? क्योंकि वहां पर दो अलग अलग मॉलिक्यूल का OH रिएक्शन किया था और यहां पर एक ही मॉलिक्यूल का दो OH रिएक्शन किया है।
तुम आ नहीं रहा था, डेंगू मलेरिया टाइफाइड यही सब कुछ हुआ होगा, क्या हुआ? ठीक है बैठ जाइए। क्या छाप लिए? बढ़े आगे के रिएक्शन में ऑर्गेनिक chemistry को इसी तरह से पढ़ा के ना ठगा जाता है। तुमको पता भी नहीं चलेगा कि सामने वाला तुमको ठग लिया, या हो सकता है उसको नहीं आता है, तुमको लगेगा हाँ ठीक है तो है। ये वाला जो सिस्टम होता है ना, ये वाला कि एक ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन निकला, एच टू ओ बन गया, बन गया, ये सबसे आसान तरीका होता है ऑर्गेनिक chemistry में लोगों को ठग लेने का, जिससे आप लोग ठगा जाते हैं। और तुमको इसका र-, सच, सच कह रहे हैं, रत्ती भर एहसास नहीं होगा कि सामने वाले को इसके बारे में पता भी है या नहीं। तुमको लगेगा ठीक है तो बोल रहे हैं ऑक्सीजन वाटर निकलेगा, ऐसे कैसे निकल जाएगा जी, ऑक्सीजन हाइड्रोजन ही निकल गया, ये निकलने का कुछ कारण होगा ना, ऐसे कैसे निकल जाएगा? तो इन बातों को आप मैकेनिज्म के सहारे ही समझ सकते हैं, और आप मैकेनिज्म समझना नहीं चाहते हैं, आप जानबूझ के ठगाना चाहते हैं। अब देखिए इसी रिएक्शन को, एक तो जनरली लोग इस रिएक्शन को बताते नहीं है, Hemiacetal और एसिटल वाला रिएक्शन, ये वाला रिएक्शन करा के छोड़ देंगे, काहे कि इस रिएक्शन को कराने के बाद सवाल उठने लगता है थोड़ा कि कैसे होगा ये, और यदि तुम पूछा कि कैसे होगा तो ऐसे होगा, हो गया बात खत्म। इसका प्रोसेस ये नहीं है। आप रिएक्शन इस तरह से समझ के याद कर सकते हैं, समझ नहीं सकते हैं, ये याद करने में आसान होगा। अब हम आपको बताते हैं इसका क्या प्रोसेस है मैकेनिज्म का। तो इस रिएक्शन का भी मैकेनिज्म हम देखेंगे। देखो C double bond O C H three C H three H C L के साथ जब रिएक्शन करेगा, फिर से एच, ये एच प्लस कहां से आया है? एच सी एल से। इस बार हम उस स्टेप को ले लेते हैं जो हम पीछे छोड़ दिए थे। ये लोन पेयर इस पर अटैक करेगा, बताइए क्या बना देगा ये? C H three C C H three Double bond O H, इस पर चार्ज कैसा? पॉजिटिव। बताइए यहाँ पर सी एल माइनस बचा हुआ है ना, ये कहाँ से आया H plus? Gaseous H C L से आया है। अब यहाँ पर इसी चीज पर रिएक्शन होता है किसका? H O C H two C H two O H का। बताइए यही ना है इथिलीन ग्लाइकॉल, इसके पास लोन पेयर है? बोलेगा अरे हाँ ना, ये पिटाएगा। तो ये लोन पेयर कहाँ अटैक करेगा बताओ तो? कार्बन पर। जैसे ही इस कार्बन पर अटैक होगा ये डबल बॉन्ड खुल जाएगा, किसके डायरेक्शन में? ऑक्सीजन के डायरेक्शन में। और तब जो बनेगा वो एक भारी भरकम मॉलिक्यूल बनेगा, और जो बनेगा उसका स्लाइड हम चेंज कर रहे हैं यहाँ पर इसके बाद, हालांकि देखते हैं यहीं पर ट्राई करते हैं, क्या कि फिर बाद में बहुत उलझन हो जाए, इधर से इधर बना देते हैं। बताओ तो ये सब जैसे है वैसे रह जाएगा, C S three C C S three, ये इधर गया तो ये तो न्यूट्रल हो गया ना, ये किस चीज को बनाकर? ओ एच को बनाकर। और ये नया बॉन्ड किसके साथ जोड़ा? ऑक्सीजन के साथ। ऑक्सीजन के साथ एक हाइड्रोजन भी ना जुड़ा हुआ है, और यहाँ पर क्या है? पॉजिटिव चार्ज। और इस ऑक्सीजन के साथ ये पूरा का पूरा चीज जुड़ा हुआ है, क्या क्या है? सी एच टू, और बताइए C H two, C H two, और यहाँ क्या है? ओ एच। बताइए इसी चीज का निर्माण होगा। अब बताइए यहाँ से डीप्रोटोनेशन होगा, डीप्रोटोनेशन होगा तो कौन निकलेगा? H plus. H plus बाहर निकलेगा तो जो सी एल माइनस यहाँ पर फ्री था उस H plus को लेकर एक बार फिर से वो किसमें कन्वर्ट कर जाएगा? एच सी एल में। यानी एच सी एल अपना काम करके निकल लिया, वो रिएक्शन में भाग नहीं लिया, वो एक कैटलिस्ट की तरह काम कर रहा है। बताइए तो क्या बनेगा? C S three C C S three. अब बताओ इधर क्या है? ओ एच, और इधर क्या है? ओ। अब देखिए तो कुछ कुछ वैसा रूप लेने लगा है ये। ओ के साथ कौन जुड़ेगा? C H two. C H two के साथ कौन है? फिर सी एच टू, और इसके साथ कौन है? ओ, और ओ के साथ क्या है? एच है ना जी, ओ के साथ एच। एक बार फिर से यहां पर क्या है? Lone pair. अब आप एक बात बताओ कि यदि ये लोन पेयर देखो, एक यहां से देखो, एक दो तीन चार पांच, ये पांचवा मेंबर है ना। यदि सोचिए इसको कि यहां से ये लंबा चेन को मोड़ दें तो बताइए ये कार्बन के पास नहीं पहुंच जाएगा। अब यहां मोड़ के दिखाएंगे तो यहां कॉम्पैक्ट फिगर दिखेगा, फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे कैसे क्या हुआ।
तो पिछला बार क्या होता था कि Hemiacetal बनता था, उसके बाद दूसरे मॉलिक्यूल का OH अटैक करता था, लेकिन इस बार इसी मॉलिक्यूल में एक और OH है। ये OH क्या करता है, सीधे अटैक कर देता है किस पर, कार्बन पर। कार्बन पर अटैक करने का कारण क्या है, कार्बन के पास कितना ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, दो ऑक्सीजन, पहला कारण। दूसरा कारण, यदि वो इस पर अटैक कर दिया तो निश्चित है कि ये ऑक्सीजन इसके साथ जुड़ेगा, तो निश्चित है कि यहां से कोई ना कोई निकलेगा, क्योंकि ये चार बॉन्ड ऑलरेडी पूरा कर चुका है। चार बॉन्ड में ये कार्बन वाला बॉन्ड तो टूटने वाला है नहीं। OH माइ-, OH माइनस एक अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, ये आसानी से यहां से निकल जाए। अब जैसे ही OH माइनस निकलेगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बताइए तो, C S three C S three C जैसे था वैसे रह जाएगा, C S three C C H three, इधर क्या था बताइए, बताओ, ऑक्सीजन था ना इधर, इधर कितना सी एच टू था, दो, और सी एच टू से क्या जुड़ा हुआ था, ऑक्सीजन, तो जुड़ गया, और इसके साथ एक क्या जुड़ा हुआ था, हाइड्रोजन, इस पर चार्ज कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव। बताइए इसी का ना निर्माण कर देगा। देखो कैसे कैसे हुआ है, हम यहां पर लिख के बताते हैं, मिटा देंगे बाद में हम इसको। C S three C C H three, O H तो निकल गया ना, इसके साथ जोड़िए, कौन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के साथ कौन है, C H two, C H two के साथ कौन है, सी एच टू, और सी एच टू के साथ कौन है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन लोन पेयर उसको दिया है और बॉन्ड बना है, तो ऑक्सीजन कार्बन का बॉन्ड बनेगा। यहाँ पर चार्ज कैसा आएगा, पॉजिटिव, और यहाँ पर ओ के साथ एक हाइड्रोजन भी तो है। अब बताइए ये डीप्रोटोनेट कर जाएगा तो H plus यहां से निकल जाएगा, यहां से क्या निकला है, इस प्रोसेस में OH माइनस बाहर हुआ है, OH, OH माइनस यहां से बाहर हुआ है, H plus यहां से बाहर होगा, OH माइनस और H plus मिलकर एक स्टेबल मॉलिक्यूल H2O का निर्माण कर लेगा, और फिर फाइनल प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, देखिए तो यही ना बनेगा। आप ध्यान से देखिए जो मॉलिक्यूल वहां लिखे हैं वही तो है ये, C S three C S three C के साथ दो ऑक्सीजन, उसके बाद दो carbon, C S three C S three के बाद सी, सी के बाद दो ऑक्सीजन और दो के ऑक्सीजन के बाद दो कार्बन, इसी को तो कहते हैं कीटल। तो इसका हम फाइनल प्रोडक्ट उधर लिख देते हैं, बताओ यही ना बना। अब इस स्टेप में हम डीप्रोटोनेशन करवा देंगे तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, H plus, और वही H plus पीछे के OH माइनस के साथ मिलके क्या बना देगा, H2O। तो फाइनली प्रोडक्ट क्या बना, C S three C C S three O O C H two C H two plus H two.
समझ में आया कैसे बना? अब कौन पागलपंथी करते रहेगा इतना? इतना बताने के लिए भी दम चाहिए, समझने के लिए भी दम चाहिए। यहाँ दो तरफा खाली रहता है आदमी, बताने वाला भी खाली, सीखने वाला भी खाली। सीखने वाले को कोई मतलब नहीं है। तुमको तो हम तुमको तो हम ये समझा दिए थे घेर के, तो तुम तो ये ना समझ गया था, कितना समझा था वो तुम भी समझ रहा होगा। तो क्या इस मैकेनिज्म को लिखोगे? लिखो। मैकेनिज्म जब तुम सीखते हो ना तो तुमको ऑर्गेनिक chemistry की वास्तविक दुनिया नजर आती है। इस तरह से खाली रिएक्शन लिख लिया ना तो किताबी चीज है कि रिएक्शन होता है, तुम उतना यादो नहीं कर पाओगे, तुम्हारी क्षमता उतनी नहीं है। हमारी क्षमता तो अभी तक हुई नहीं कि हम याद कर सके, तुम क्या याद करोगे, जबकि बहुत दिन से पढ़ा रहे हैं और बहुत ज्यादा पढ़े भी हैं, फिर भी कभी कभी कुछ रिएक्शन दिमाग से स्लिप कर जाता है, तो उसको मैकेनिज्म के सहारे ही फिर फाइनल करना पड़ता है हमको। इसीलिए हम आपको बार बार कहते हैं कि आप मैकेनिज्म पर ध्यान दीजिए, ये बहुत जरूरी चीज होता है। और कल के डेट में कहीं भी अच्छा जगह पढ़ने के लिए जाओगे ना तो देखना कि वहां पर मैकेनिज्म पर कितना जोर दिया जाता है, क्योंकि भाई मैकेनिज्म ही ऑर्गेनिक chemistry को समझा जा सकता है, नहीं तो बहुत मुश्किल है इसको समझना। और याद कैसे होगा, ये चार सौ पाँच सौ रिएक्शन है, सब में अलग अलग बात होता है, कोनो खिस्सा कहानी थोड़े है कि बाहुबली टू में क्या हुआ था, कटप्पा काहे मारा बाहुबली को, तो हमको लगता है जीवन में अब नहीं तुम भूलेगा यदि बाहुबली टू देख लिया होगा तो। ये कीटल भूल जाएगा, ये इथिलीन ग्लाइकोल कीटल किसको कहते हैं, कल के बाद परसों से भूलना शुरू। अच्छा एक बात बताइए, जितना स्टेप आपको बताया गया है, क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि ये सब साइंटिफिक स्टेप है, जबरदस्ती कोई चीज नहीं हुआ है, सबके पीछे कारण है, और यही कारण है ऑर्गेनिक chemistry. और जो इसको समझ लिया वो ऑर्गेनिक chemistry को समझ लिया। जहां पर ये सब चैप्टर समाप्त हो गया है ना, तनी रिएक्शन को ढूंढना तो तुम ये जो रिएक्शन पढ़ा है ना किसी दूसरे के कॉपी में, जो दूसरे टीचर से पढ़ा है, रिएक्शन को ढूंढना, हमको लगता है कि मोस्ट प्रोबेबल ये रिएक्शन नहीं मिलेगा, और यदि गलती से रिएक्शन मिल गया तो ऐसे ही ऑक्सीजन वाटर जोड़ दिया गया होगा। इससे ज़्यादा सम, न समझाने की क्षमता है ना आपकी समझने की क्षमता है। आप तो खैर वही हैं।
ऑर्गेनिक chemistry में ठगना बहुत आसान होता है। मैकेनिज्म नहीं बताते ना तो दो महीना में ऑर्गेनिक चलता भी नहीं हमको लगता है। मैकेनिज्म के कारण थोड़ा लंबा हो जाता है चीज। चेंज करें क्या? इसका रिएक्शन नंबर डी होगा ना, ये लास्ट रिएक्शन है पहला केमिकल टाइप का, पहला केमिकल रिएक्शन जो है ना उसका। लिखिए रिएक्शन विथ जी आर, मतलब Grignard reagent R M G X. पहला चैप्टर में जब आया था बोले थे कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना इस पर, भूलना मत। देख रहे हो कितना बार ये पीछे से आ चुका है, और जितना बार अभी तक आया है ना उतना बार अभी ये और आएगा। उस समय बोलते हैं इंपॉर्टेंट है तो आपको लगता है दूर है, सही है, कुछ होगा तनी मनी, वैसे थोड़े होता है। चलिए हेडिंग डालिए। इसमें अब आप क्या क्या चेंज कर सकते हैं? अच्छा एक, एक, एक मिनट और, एसीटोन छोड़िए, यहां पर क्या इथाइल ग्रुप लेंगे तो क्या ये रिएक्शन नहीं होगा? फिर भी सेम रिएक्शन होगा। हाइड्रोजन लेंगे फिर भी सेम रिएक्शन होगा। एल्डिहाइड कीटोन सब इस टाइप का रिएक्शन करेगा, किसी की स्टेबिलिटी थोड़ी ज्यादा होगी, किसी की स्टेबिलिटी कम होगी। Reaction with Grignard reagent, पहले इसको समझो यार, तो ऐसे लिखो मत। एल्डिहाइड लीजिए या कीटोन लीजिए, सी डबल बॉन्ड हो ये तो रहेगा ही रहेगा, इसका रिएक्शन करा दो Grignard reagent के साथ, यानी आर एम जी एक्स के साथ। ये टूटेगा आर माइनस में और एम जी एक्स प्लस में। आर माइनस अटैक करेगा किस पर? कार्बन पर। कार्बन पर अटैक करेगा तो बताइए तो क्या बना देगा ये?
ये दोनों तो जो जैसे है ठीक है, ऊपर कैसा चार्ज आएगा, माइनस, ऊपर माइनस जाएगा ना जी, और सी किसके साथ जुड़ जाएगा, आर के साथ। एम जी पर प्लस आया था तो ये, तो वो बताइए यहीं पर ना जुड़ेगा। इसी का रिएक्शन वाटर के साथ करा दो, ये टूटेगा H प्लस और OH माइनस में, H प्लस इससे जुड़ जाएगा और OH Mg से जुड़ जाएगा, यानी ये बना देगा C OH R, और यहां पर क्या लिखे प्लस Mg, Mg के साथ तो एक X था ही ना, एक क्या जुड़ जाएगा OH। इसको थोड़ा ध्यान से देखिए तो आप क्या क्या कर सकते हैं इस रिएक्शन में। हाइड्रोजन लेंगे, मान लीजिए कि यहां पर हम हाइड्रोजन ले लिए, यहां पर हाइड्रोजन लिए तो यहां भी क्या लेना पड़ेगा, यहां भी क्या लेना पड़ेगा, हाइड्रोजन। इसको और करके हम चाहें तो लिख सकते हैं R C H two O H. बताइए ये वन डिग्री alcohol है, हाँ या ना? एक हिस्सा इधर, ये वन डिग्री alcohol है क्या? अब जरा सोचिए कि ये फॉर्मल्डिहाइड है ना, फर्स्ट मेंबर ऑफ एल्डिहाइड, इसी को हम क्या बोलेंगे, formaldehyde. It means we can say that formaldehyde reacts with Grignard reagent in presence of water, then 1 degree alcohol is formed. हाँ या ना? अब इसी में थोड़ा सा चेंज करो तुम और समझ लेना, अब, अब आगे हम समझाने वाले नहीं हैं, बस खाली रिएक्शन लिख के निकल जाएंगे और हो सकता है कि वो भी हम ना लिखें। अब तुम क्या करो, एल्डिहाइड का दूसरा मेंबर ले लो, तब तो यहाँ सी एच थ्री करना पड़ेगा, यहाँ सी एच थ्री करना पड़ेगा, यहाँ क्या करना पड़ेगा, सी एच थ्री। और तब आप बताइए आप क्या लिखिएगा, तब इसको आप और करके कैसे लिख सकते हैं, C H three C H three C H O H R. R का मतलब कार्बन का चेन, कम से कम एक कार्बन तो Grignard reagent में लोगे ही ना। ये किस डिग्री का alcohol हो जाएगा, टू डिग्री का। यहां पर तुम एक और कार्बन जोड़ दो फिर भी टू डिग्री alcohol मिलेगा। इसका मतलब है कि एल्डिहाइड में फॉर्मल्डिहाइड को छोड़कर बाकी जितना मेंबर एल्डिहाइड का है वो सब टू डिग्री alcohol देगा, जबकि फॉर्मल्डिहाइड वन डिग्री alcohol देगा। और इसी में यदि आप यहाँ सी एच थ्री ले लेते हैं तो ये हो जाएगा कीटोन, ये कीटोन हो जाएगा तो यहाँ सी एच थ्री हो जाएगा, यहाँ सी एच थ्री हो जाएगा, C H three C H three, R के जगह सी एच थ्री लेंगे तो ये भी सी एच थ्री। ये किस डिग्री का alcohol बना देगा, थ्री डिग्री alcohol. बताइए तो ओवरऑल स्टेटमेंट क्या बनेगा।
तो सारा बात सीख गए ना। इसमें आप ऐसे नहीं बोल सकते हैं कि व्हेन एल्डिहाइड और कीटोन, ऐसे बोलेगा तो गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ पर प्रॉपरली फॉर्म कंपाउंड पर, स्पेसिफिक कंपाउंड पर स्पेसिफिक रिएक्शन को बताना पड़ेगा। सुनिए क्या लिखेंगे। यहाँ पर ए नंबर रिएक्शन अभी होगा जिसमें हम लोग लिखेंगे formaldehyde reacts with Grignard reagent in presence of water to give 1 degree alcohol. उसके बाद ये रिएक्शन लिखाएगा। बी नंबर में लिखाएगा except formaldehyde all other member of aldehyde family gives 2 degree alcohol when it reacts with Grignard reagent in presence of water. उसके बाद दूसरा रिएक्शन लिखाएगा जिसमें आप H की जगह क्या ले लेंगे, सी एस थ्री, फिर वहां सी एस थ्री ले लेंगे। फिर सी नंबर रिएक्शन लिखाएगा ketone reacts with Grignard reagent in presence of water to give 3 degree alcohol always. अब बताइए इसमें क्वेश्चन कैसे ऑब्जेक्टिव, देखिए घुमा के कैसे पूछेगा। क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि which of the following compound gives 1 degree alcohol when it reacts with Grignard reagent. Water का चर्चा भी नहीं करेगा, वाटर का चर्चा करे नहीं करे वहां पर वाटर अंडरस्टूड रहता है क्योंकि वाटर में ही टूटेगा आर माइनस में और एम जी एक्स प्लस में। बताइए तो उसमें क्या क्या ऑप्शन होगा? उसमें एकमात्र ऑप्शन होगा कौन, फॉर्मल्डिहाइड। इसी में इस तरह का क्वेश्चन पूछा पूछेगा नहीं, पूछता है ये, पूछा हुआ है ये। अब बताइए इस तरह से बीच बीच से क्वेश्चन उठा के डालेगा, आपकी क्षमता है कि आप रट के जवाब दे दीजिएगा? समझे हुए तो जवाब मिलेगा, नहीं समझे हुए तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इसीलिए हम बार बार कंसेप्चुअल वर्ड का यूज करते हैं ऑर्गेनिक chemistry में। लिखिए तो ये नंबर लिखिए, फॉर्मल्डिहाइड रिएक्ट्स विथ, थोड़ा जल्दी जल्दी लिखो तो, formaldehyde reacts with Grignard reagent. ये इन प्रेजेंस ऑफ वाटर लिखा हुआ रहे या नहीं लिखा हुआ रहे, ये अंडरस्टूड है, रहेगा ही रहेगा क्योंकि पानी में नहीं ये टूटेगा आर माइनस में और एम जी एक्स में। In presence of water to give 1 degree alcohol. Reaction पूरा कीजिए बोर्ड पर जो लिखा हुआ है। क्या रे ऑर्गेनिक chemistry है इंटरेस्टिंग कि नहीं? बहुत इंटरेस्टिंग है यदि इंटरेस्ट लो तो। Nothing is interesting if you are not interested. और यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो सब चीज इंटरेस्टिंग ही है।
क्या रिएक्शन पूरा हुआ? बी नंबर यही था ना जी, ए, इसका बी नंबर लिखिए। Except formaldehyde all other member of aldehyde gives 2 degree alcohol when it reacts with Grignard reagent in presence of water. Reaction में चेंज कर दिया गया है, यहां पर सी एच थ्री, यहां पर सी एच थ्री, यहां पर सी एच थ्री और, और करके इसको कैसे लिखेंगे बताइए? C H three C H O H R. किस डिग्री का alcohol है ये? 2 डिग्री का। इस रिएक्शन के लिए जगह छोड़िए, घर पर लिखिएगा। इस रिएक्शन के लिए जगह छोड़िए, घर पर लिखिएगा। इसका सी नंबर लिखिए। ये वीडियो पब्लिक मोड में जाएगा youtube पर, यदि आपको दिक्कत हो तो वहां से देख सकते हैं, टेंशन मत लीजिए। टाइमिंग भी बता देते हैं आपको, ये 45 मिनट के बाद मिलेगा ये सारा चीज। सी नंबर लिखिए, all member of ketone, all member of ketone reacts with Grignard reagent in presence of water to give 3 degree alcohol always. All member of ketone reacts with water to give 3 degree alcohol always. इसके लिए भी रिएक्शन का जगह छोड़ के निकलेंगे आप। हम रिएक्शन यहाँ पर लिख दे रहे हैं, आप घर पर उसको पूरा कर लीजिएगा। और यदि आप पहला रिएक्शन पूरा कर चुके हैं, हाँ एक चीज और, यहाँ पर नाम फॉर्मल्डिहाइड लिखा हुआ रह गया था, उस नाम क्या हो जाएगा? एसिटल्डिहाइड। और इस बार यदि सी एच थ्री करेंगे तो इसका नाम क्या हो जाएगा?
Acetone. Same reaction होगा, यहाँ सी एस थ्री हो जाएगा, यहाँ सी एस थ्री हो जाएगा, यहाँ और करके लिखने की जरूरत नहीं है। ये किस डिग्री का alcohol है? थ्री डिग्री का alcohol. इस रिएक्शन को आप पूरा कर लीजिएगा घर पर। ये टॉपिक समाप्त हुआ, हीटिंग डाल के छोड़ेंगे। इसका दूसरा chemical property nucleophilic addition elimination reaction. इसी टॉपिक को हम लोग बोलते हैं reaction with ammonia derivatives. Ammonia derivatives का मतलब होता है जो चीज अमोनिया से बना है उसके साथ रिएक्शन होगा अब एल्डिहाइड और कीटोन का। इसके बारे में कल डिटेल में चर्चा होगा। रिएक्शन जो छोड़े हैं ना वो हम वीडियो डाल देंगे पब्लिक मोड में, 45 मिनट के बाद देखिएगा मिल जाएगा। और देखने की जरूरत नहीं है, आप अपने से कर लीजिएगा। क्या जरूरत पड़ेगा क्या जी? एक रिएक्शन तो आप लिखे हैं ना, उसी में ना थोड़ा थोड़ा चेंज करना है, वो भी नहीं कर पाए तो छोड़िए।